ना ही ये मोमो है, ना ही ये पास्ता, बहुत ही डिलीशियस बन के आता है। स्वाद तो गजब का और बहुत ही हेल्दी है। बच्चे एक बार खाएँगे ना तो इसके दीवाने हो जाएँगे और उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि आपने उसे बनाया है। इस तरह से देखिए गाजर से तो जी हाँ बहुत ही स्वादिष्ट बन के आएगा। तो स्वागत है बुलबुल किचन में। तो मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम के करीब गाजर ले लिया है, धो के छील लेना है और उसे इस तरह से पतले पतले पीसेज में कट कर लेना है। तो इस तरह से हमें पतला पीसेज चाहिए गाजर का, चाहे कैसे भी आप काट लें, चलेगा। तो गैस पे ना मैंने पानी गर्म करने के लिए डाल दिया है तो उसी पतीले में सारे गाजर को डाल देना है और पाँच मिनट के लिए इसे उबाल आने तक पकाना है। तो जैसे ही पाँच मिनट हो जाए ना तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुका है। बस हमें इतना ही गाजर पका हुआ चाहिए। तो अब इसे आप झझरी से इस तरह से निकाल लीजिए ताकि इसमें पानी ना रहे और इसे ना अच्छे से ठंडा कर लीजिए। अगर जल्दी बना रहे हो तो आप पंखा के नीचे डाल के ठंडा कर लीजिए। तो जैसे ही ठंडा हो जाएगा ना तो हमें क्या करना है, इसे मिक्सी के जार में डाल के इसका एक बहुत ही फाइन पेस्ट तैयार करना है। तो ये गाजर मेरा ठंडा हो चुका है तो इसे मैं मिक्सी के जार में डाल के ये देखिए इस तरह से पेस्ट मैं तैयार कर ली हूँ। तो इसे ना एक बड़ा सा मिक्सिंग बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए गाजर हमें ऐसा ही बारीक चाहिए, गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए गाजर में। अब इसमें एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ और एक बड़ा चम्मच मैदा। इसकी जगह आप आटा ले सकते हैं, उससे कोई टेस्ट में अंतर नहीं आएगा। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देते हैं, थोड़ा कमी डालें और इसे मिला लेते हैं, एक अच्छा सा डो तैयार कर लेते हैं। तो थोड़ा ये गीला लग रहा था तो इसमें मैं और आटा ऐड करूँगी। तो बस आटे, गेहूँ का आटा भी ऐड करके बना सकते हैं तो हेल्दी हो जाएगा। तो बस इसे अच्छे से मिला के हमें इस तरह से डो तैयार कर लेना है। तो हाथों में थोड़ा घी लगा लीजिए या तेल लगा लीजिए, उसके बाद इसे इस तरह से मस लेंगे ना तो बिल्कुल हाथों में नहीं चिपकेगा। तो इसका ना पराठा भी बना के खा सकते हैं, बहुत टेस्टी बन के आता है। तो फ़िलहाल तो आज हम बना रहे हैं कुछ अलग सा नया रेसिपी। तो इसे दो भागों में बांट लेते हैं और इसका छोटा छोटा जितना पेड़े जितना बड़ा लोई ले लेते हैं, जैसे पूड़ी का लोई हम लोग लेते हैं ना, बस उतना ही बड़ा, और हथेलियों पे गोल घुमा के और उंगली से इस तरह से जैसे पेड़े बनाते हैं उस तरह से देख कर देना है, दबा देना है। तो ये रेडी हो चुका है। तो और चलिए बनाते हैं। तो बस पूड़ी जितना बड़ा लोई लेके हाथों पे हथेलियों पे घुमा के और उंगली से इस तरह से दबा दीजिए, जैसे हम लोग पेड़े बनाते हैं ना, बस उंगली से प्रेस करके दबा देंगे तो ये इस तरह से रेडी हो गया ना। तो चलिए गैस पे मैंने फिर से पानी गर्म कर लिया है उसी पतीला में और एक चम्मच इसमें तेल डाल देते हैं ताकि ये आपस में चिपके नहीं, पानी जैसे ही उबाल आने लगे ना तो उसके बाद ही सब पेड़ा डाल दे। तो ये देखिए सबको डालने के बाद उस बीच में क्या हुआ ना, मेरे गैस चूल्हा का गैस ख़त्म हो गया तो चेंज करने में टाइम लगता, तो मैंने उसको फटाफट से इंडक्शन पे डाल दिया था, तो इसीलिए बर्तन चेंज हो गया। तो बस ये देखिए ये अभी हुआ नहीं, इसे दो मिनट और लगेगा, तो लगभग पाँच से छः मिनट इसे पकने में लगता है। तो बस जैसे ही उबाल आ जाए ना तो इसे छजरी में हम इस तरह से निकाल लेंगे ताकि इसमें पानी ना रहे। तो जैसे ही हम निकाल लेंगे ना उसके बाद इसे ठंडा पानी से धो के फिर से रख लेंगे तो इस ये बिल्कुल नहीं चिपकेगा।
तो इधर गैस पे देखिए मैंने फिर से कढ़ाई डाल दिया है, दो से तीन चम्मच इसमें तेल डाल देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं पाँच से छः मैंने लहसुन को बारीक कट करके डाल दिया है। इसे मिला लेते हैं। उसके बाद आधा इंच अदरक का टुकड़ा को भी बारीक कट करके डाला है। तो थोड़ा सा इसे मिला लेते हैं। उसके बाद इसमें डालते हैं प्याज। तो प्याज को मैंने इस तरह से, जैसे चिली वगैरह में प्याज डालते हैं ना बड़े टुकड़ों में, इस तरह से मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में करके डाल दिया है। तो ये थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें हरा मिर्च को बारीक कट करके डाल दीजिए। तो इसे मिलाने के बाद अब इसमें ऐड करूँगी मैं शिमला मिर्च। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो जैसे ही शिमला मिर्च और प्याज हल्का भुन जाए ना, उसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सेजवान, एक चम्मच इसमें टोमेटो सॉस और एक चम्मच डार्क सोया सॉस डाल देते हैं। इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट बन के आता है। तो इसे अच्छे से मिला लीजिए। तो बस इसे हाई फ्लेम पे भून लेते हैं, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। अब नमक डाल देते हैं इसमें। तो नमक हमने पहले भी डाला हुआ है, इसलिए ध्यान से डालें। तो बस ये सॉस हमारा रेडी हो चुका है। तो अब इसमें ऐड करते हैं ये पेरे गाजर का जो हमने रेडी करके रखा हुआ है। तो बस इसे डालने के बाद ना ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, दो से तीन मिनट चला लेते हैं। उसके बाद ये देखिए बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा चीज़ भी डाल सकते हैं घिस के, इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आज मैं चीज़ नहीं डाल रही हूँ। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। देख के लग रहा है ना बहुत ही मज़ेदार, बच्चों का तो ये बहुत ही फेवरेट बनने वाला है। तो बच्चों को ना चीज़ बहुत ही पसंद आता है। तो इस तरह से प्लेट में सर्व करने के बाद ऊपर से आप चीज़ को घिस के डाल दीजिए तो और ज़्यादा ये टेस्टी बन के आएगा। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं ना तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहिए। तो ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करके बताएं कि आपने बनाया तो कैसा बना।